आज हम idli की रेसिपी बनाना दिखाएंगे, वो भी bina idli maker के या बिना किसी सोडे के। तो यहाँ पे दो कप चावल, idli का जो चावल होता है वो दो कप हमने ले रखे थे और एक कप उड़द, हाफ कप उड़द दाल हम लेके रखे थे और उसमें थोड़ा सा मेथी दाना और थोड़ा सा चीरा, कच्चा चीरा जो होता है ना वो हम दिए थे, करीब एक टीस्पून एक टीस्पून करके, और इन सबको पेस्ट बना के हम रख दिए थे। पहले पूरी रात हम भिगो के रखे थे, उसके बाद हम उसका पेस्ट बना लिए थे। इसको छः सात घंटा बाहर रख के उसके बाद फ्रिज में इसको स्टोर कर सकते हैं करीब दो तीन दिन के लिए। अब देखिए ये कितना fluffy हो गया है ऐसे ही। अब हम थोड़ा सा इसमें डाल लेंगे, जितना हमें ज़रूरत है इस बैटर का उतना ही हम डालेंगे इसमें। और इसमें थोड़ा सा हम नमक आ, मिलाएंगे और थोड़ा सा हम पानी भी लेंगे और इसका एक अच्छा सा बैटर हम आ, बना लेंगे। और इसको बहुत ही अच्छे से हम चलाएंगे क्योंकि इसमें हमने ना ही इनो का यूज़ किया है ना ही कोई soda का यूज़ किया है। तो इसको बहुत ही अच्छे से आपको चलाते रहना है ताकि इसका जो फ्लफीनेस है ना वो अच्छे से बरकरार हो जाए और ये अच्छे से फूल जाए। तो देखिए इस तरह से हाथ से ही आपको चला लेने हैं। और अगर आपके पास इनो है तो इनो आप एक चम्मच आप डाल सकते हो और बेकिंग soda है तो बेकिंग soda हाफ टी स्पून या हा, हाफ से भी थोड़ा सा कम डालिएगा। अब जो कि हम idli maker का यूज़ नहीं कर रहे तो यहाँ पे मैंने तीन बर्तन ऐसे कटोरी टाइप के ये निकाल लिए हैं और उसके ऊपर हमने ये ऑयल ब्रश इसमें कर दिए हैं ताकि जो बैटर है ना वो चिपके ना। तो तीनों में ही हम ऑयल ब्रश कर दिए हैं। आपके पास अगर बड़ा कढ़ाई या कुछ होगा ना, या फिर छो इससे छोटा छोटा बर्तन होगा तो और भी आप बर्तन उसमें रख सकते हैं। तो एक एक बर्तन में हम दो चम्मच करके डालेंगे एक एक कटोरी में। यहाँ पे दो तरह के idli बनाएंगे, एक तो जो नॉर्मल वाली idli होती है वैसा बनाएंगे और एक थोड़ा सा डिफरेंट बनाएंगे, वो हम दिखाएंगे अभी आपको। तो ये दो बर्तन में तो हमने नॉर्मल idli के लिए बैटर डाल दिए है, इसमें भी हम दो चम्मच बैटर डालेंगे। अब इसके बाद इसमें थोड़ा सा हम प्याज डाल देंगे, कच्चा प्याज, कच्चा प्याज डाल दीजिएगा, मिर्ची डाल दीजिएगा और थोड़ा सा धनिया पत्ता हम डाल देंगे इसमें। और हल्का सा अदरक का पेस्ट थोड़ा सा एकदम, देखिए कितना डाले हैं, वैसा डाल के हमें पूरा मिक्स कर लेना है अच्छे से। ये आप अलग-अलग बैटर में भी मिक्स कर सकते हो, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर नहीं खाए हो आप कभी तो खा के देखिएगा ज़रूर, ये बहुत ही एक अलग स्वाद लगता है। और थोड़ा सा ऊपर से हम ऐसे धनिया की पत्तियाँ और थोड़ा सा डाल दिए हैं। और देखिए कढ़ाई में हम पानी बॉईल करने पहले से ही रख दिए थे। अब ऐसे अगर जाली वाले आपके पास थाली है ना तो सबसे इजीली ये बन जाता है। तो थाली के ऊपर आप आ, मतलब कढ़ाई के ऊपर ये थाली रख के उसके ऊपर ये कटोरी रख दीजिएगा। अब कटोरी का साइज़ हमारा थोड़ा सा बड़ा था, इसीलिए हमारा तीन ही कटोरी आया इसमें। अगर छोटा छोटा होता तो चार पाँच आ जाते। को एकदम एयर टाइट ढक के हम रख दिए हैं और करीब 10 से 12 मिनट बाद और लो फ्लेम फ्लेम को लो कर दीजिएगा और 10 से 12 मिनट बाद इसको देखिएगा चेक करके, ये बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। किसी नाइफ़ के हेल्प से आप चेक कर सकते हो। अगर स्टिकी नहीं है तो आपका idli बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। ठंडा होने के बाद इसको हमें निकाल लेना है।